रेडियो एक्यू कॉंपॉल्स हम लोग पढ़ने थे रेडियो फार्मासुटिकल्स या यूग आईबीसी का उरिट नमबर पाच खतम होने वाला आपकी से ठीक है तो उस पर आज लेक्चर से बात करें कि हम लोग कल के कास जाने थे रेडियो एक्यू कॉंपॉल्स किसे कहते ह क्या होते है और ये निकलते हैं तो कितनी कमी आती है एक्यूम्स में और दूसरी बात में देखा थे कि आई अगर आप नहीं नहीं बड़त कर्या है frame जरिशक को इको डीकी मतल क्या होता है छरण आपको बने बताया था कि जैसे ट्रक में अगर सेव लोड है और ओवर लोड है तो वह हर मिनट हर सेकेंड ट्रक से लगाता सेव गिर्थ है तो एक यूनिट टाइम जाए उसको एक सेव बाहर गिरा वह उसका डीकें ही और उसका डीके मतला होता है छरण होलन मैंको उसी तरह रेडियोमाठ्य कॉंपॉण्स जो होते हैं वो लगातार करते है रडियेशन को और उनके मास्क बेढातार कमी आती है वह भी रेडियोमाठ्य कॉंपॉंच है वे अर्म फे अल रेडियोमाठ्य голос एक अल्फा यानि है प्रती मिनिट या प्रती समय एकांग समय में तीक है? इन यूरीट टैम जितना की कोईटिटी निकल रहा है जितना मास में कमी आ रही है उसी को रेटियुक में हो रहा है तीक है? अब इसको समझते है, कि इसका रेपर्टेंट करते हैं इसको रेडियो कोटीके जर रेट ऑफ डीके या डीके कोस्टें थेकि है तू प्रीच तो से कॉस्टें है टी क्या है ताइम आप यह ताइम चाहिए एक सेकंड रखो एक घंटा रखो इस तना ताइम आपका भोड़ा है वो ताइम रखेंगे लॉग नॉट क्या है कि इनिसि अब लॉट क्या था दस किलो एल क्या है आट किलो यहां रखेंगे तू पांच गंटा रखेंगे आट विए रखेंगे हमारा कल्म सरू जाएगा इस किस रेट से खतब हो रहा है उसका रेट आप डीके क्या है हम आसानी से इसी केल्प्रेट कर लेंगे आप लोगों को स्रे अब से इनका नाम यूट्स पड़ा तो सबसे इम्पॉर्टन तो पहली उनित है बैकेरल है है था बीकि उस पी रिएट करते है वन बैकरल इसकोई तो वन डीपीस बीके पर सेकंड एक सेकंड में जितना चरण होता है या एक सेकंड में जितना मार्टियर निकलता है उसी को क्या कहते हैं, DPS का मतना BK per second, यानि एक second में किसी भी रेटियो एक्टियू में जितना BK होता है, उसे बोलते हैं 1 background, अब देखो, एक क्योरी में कितना होता है, 3.7 x 10 VPS, यानि DPS per second, इसको इंपने करता है CZ, यानि हम कहते हैं, 1 C is equal to 3.7 x 10 VPS, अच्छा, एक RD, RD मतना बना द 10 VPS, यानि आपको याद करना है, और 1 R, R मतना मतना रॉंटा जिन, रॉंटा जिन से बोलाव, किलोग्राम इन वस, ये तिचार यूनिट से, जो आपको याद करना होगा, जो सबसे इस बोलाव, बन DPS होता है, अगर के लिमेरिकल करते हैं, इस ही की हैं और लिमेरिकल हमारी अर्थ आयुकाल केते हैं, इसको डिरोल करते हैं, इसको टी एक बटे दो से करते हैं, या टी 50% से करते हैं, अलग अलग चीजों से इसको रिप्रेजेंट करते हैं, टी मतना समय, तो यह हमारा हमारा हमाना चापल, कि हमने यूरेनियम लिया, हमने लिया और यूरेनियम का हम दो मंट्ते के बाद यहां बचा है 900ग प। तीन घंटे बड़ा है 550ग प्र देखCoran對了 मैं नमोसक फेर शेंदे में पालो यूश वंत्रा का ऊंदा है 500ग अधिया अपनी प्रारंभिक मात राहि हुआ है यहां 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 canada क्राङंगी इस了क कितिशाम से stars कbits सब्सक्राइब लिसकाब यहां का झिस बनारो अपनी ऑनिनियेशल कॉनिटी यानि प्रा राफ्निक मात्रा का आधा bajo कर शिर्च बस्ता ऐसा पुसे कया बहुति है उसका यहां सब्सका अर्भ लिकाण अगर जी को कर समझे चाहिए है ठीक है का? ठीक है का? Half life is that time when the concentration of radiography remains half of the initial column ठीक है? अब इसका formula होता है T half square to 0.693 upon lambda ये कैसे आया? ये formula आप देख रहे है lambda 2.303 upon T ठीक है क्या रहे है क्या है? और यहां पर N 0 क्या है? इनिस्याल मतला माल लिजे एक अल्लाक को ला एक बटे दो तो एक बटे दो उपर जाएगा अल्लाक को तो मेलों किती है तो 0.3010 इसको इसको multiply करो क्या है? 0.69 ये वहीं साया है आपको उसका deviation कोई 0 नहीं है 0.693 upon lambda इसका T half है आपको जाएगा आपको जाएगा आपको जाएगा इसका rate constant आपको तरह एक एवरेस लाइग क्या होता है? कि जिस समय काल में कोई radio equipment अपना 90% खतम हो जाए जिसे एक किलो सुझ लिया तो 900 gram खतम हो जाए कितना बचे? 100 जानि कि ओ 10% बचे और 90% खतम हो जाए उस समय काल हो का बोल दे हम लोग ठीक है एवरेस लाइग होता है ये इसको और जस्ट्रेसी प्रोकल होता है टाव से इसको प्रेकरते है टाव मतलब टाव ये जो बनाए ये टाव है टाव से प्रेजन करते है ये वाल आप ओल लेम्ना इने बिलेट करते है ये चार डिफियसर है छुटिव डिफियसर है ये एक ये दो नंबर मैलती है चारो डिफियसर या यूनिट्स कूछ लेता है ये वारा होगे टॉपिक आपने इस प्रेजन करते हैं ये अग्युड़क्या श्युटिप है ये वाल खुड़क्या रिफ्शक्या टॉटिपस्टिवड़क्या रिफियसर है